यही चीज़ सब सर्विस टाइम चेकिंग करना रहता है। तो फ्रेंड्स चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं बाइक के रिलेटेड। तो देखिए यह है मेरे पास हीरो कंपनी का Splendor plus bike B S six new model F I वाली वेरिएंट बाइक है। और देखिए बाइक तेरह हज़ार किलोमीटर यहाँ पे चला हुआ है। लेकिन जब भी आप लोग सर्विस सेंटर पे जाते हैं बाइक को सर्विस करवाने के लिए या फिर कहीं नज़दीक में जाता है गैरेज में या फिर सर्विस सेंटर पर सर्विस करवाने के लिए, देखिए दस हज़ार से ऊपर चल गए, ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार, उस टाइम आपको देखिए एक काम करना है। ये बहुत मैकेनिक नहीं करते, बाइक को इंजन को अंदर से फ्लश करना चाहिए। अगर फ्लश करने का सुविधा नहीं है उस टाइम देखिए एक काम आपको क्या करना है, चाहे आपका बाइक में देखिए ये नहीं बतला रही क्लच प्लेट चेंज कर जाए, चाहे जो कुछ कुछ दूसरा पार्ट चेंज करे, सिर्फ और सिर्फ आपको छोटा काम करना है। उसके बाद आपका इंजन का जो लाइफ है वो बढ़ जाएगा, साउंड भी प्रॉपर सही रहेगा। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले बाइक से इंजन ऑयल बाहर निकाल लेना है। उसके बाद बाइक का एक क्लच कवर को ओपन कर लेना है। वहाँ पे एक लगता है oil filter. जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत बाइक में क्लच कवर में लगता है, बहुत बाइक में नीचे में इंजन ऑयल जहाँ से बाहर निकालते हैं वहाँ पे भी एक बिल्कुल छोटा सा फिल्टर लगता है, उसको भी हम oil filter ही बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे इस बाइक में भी एक oil filter लगता है जो कहूँ जो बहुत कस्टमर को मालूम है, बहुत कस्टमर को नहीं मालूम है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, बाइक का जो क्लच कवर है उसको ओपन करना पड़ेगा। लेकिन बी एस सिक्स बाइक में यहाँ पे देखिए थोड़ा इस साइलेंसर को भी यहाँ से खोल करके सेट करना पड़ेगा। उसके बाद इस फुटरेस्ट को यहाँ से हम ओपन करेंगे, उसके बाद ही बाइक का एक क्लच कवर खुल करके बाहर आएगा। चलिए हम फटाफट से बाइक का क्लच कवर को खोल करके बाहर निकाल लेते हैं। उसके बाद आपको बतला रहे इसमें दो काम करना है, एक नहीं दो काम करना है, वो भी बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट काम है दोनों। ये काम अगर आप लोग नहीं करते हैं तो बाइक का आपका इंजन कुछ दिन में खराब हो जाएगा, इंजन से झरझर फरफर काफी ज्यादा साउंड आने लगा। चलिए फटाफट से हम क्लच कवर को ओपन कर लेते हैं। हमारे इस YouTube channel bike point Khajauli को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। अगर आपको बाइक में कोई दूसरा प्रॉब्लम है, बाइक के रिलेटिव कुछ पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। क्लच कवर को हमने ओपन कर लिया। अब यहाँ पे देखिए कितना ज्यादा कचरा भरा, डस्ट भरा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे बात कर लीजिए क्लच प्लेट बाइक का, हम ये नहीं बतलाएंगे आपको बाइक का क्लच प्लेट चेंज करना है। आपको एक काम क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले जो भी यहाँ पे स्क्रू लगाए इन सभी स्क्रू को आपको ओपन कर लेना है। इसको हम लोग क्रैंक वेट बोल सकते हैं, क्रैंक बैलेंसर बोल सकते हैं या फिर रोटरी पंप भी बोल सकते हैं। वो देखिए इस क्लच कवर से होते होते यहाँ से होकर के इंजन में भी थोड़ा ऑयल ऊपर तक जाता है, हेड तक, यहाँ तक इंजन ऑयल जाता है। कुछ ऑयल हेड तक जाता है, बाइक के इंजन में छिड़काव होता है, कुछ ऑयल इस हॉल होकर के क्रैंक में जाता है, क्रैंक बिल्कुल सूखा ना रहे, ड्राई रहे, एनी टाइम गीला रहे क्रैंक। तो सबसे पहले आपको इन चारों पेचकस वाले स्क्रू को ओपन कर लेना है। अब उसके बाद इस तरह से फाइबर वाले हैमर लेकर के इस पर थोड़ा थोड़ा करके आपको दबाव डालना है, ये ऑटोमेटिक प्लेट जो है बाहर निकल जाएगा। प्लेट खुल करके बाहर निकल गया। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए इसके अंदर में देखिए कितना ज्यादा कचरा भरा हुआ, देखिए ये आप यहाँ पे देखिए देखिए कितना इसके अंदर में डस्ट भरा हुआ है। ये जो डस्ट वो है जो बाइक के थोड़ा बहुत जो धीरे धीरे आहिस्ते आहिस्ते करके इंजन के अंदर थोड़ा बहुत जो पार्ट घिसता है, वही कचरा सब इंजन ऑयल में मिक्स होकर के यहाँ तक आ जाता है। वो, वो जो है इस क्रैंक के जो वेट है इसको व्हील बैलेंसर भी बोल सकते हैं, इसमें आकर के चिपक जाता है क्योंकि ये एक तरह का मैग्नेटिक सिस्टम है इसके अंदर। उसके बाद यहाँ पे बात कर ले तो बहुत बार आपने भी क्लच प्लेट चेंज करते वक्त देखा होगा कि यहाँ पे कार्बन जमा रहता है, कचरा काफी ज्यादा जमा रहता है, डस्ट। लेकिन अभी ये बाइक बिल्कुल न्यू है, तेरह हजार किलोमीटर चला हुआ था, इसलिए इस बाइक में बहुत कम कचरा जमा हुआ है। अगर ये ज्यादा किलोमीटर चला तो काफी अधिक मात्रा में कचरा जमा रहता है। अब यहाँ पे देखिए जैसे इसको खरोंच रहे, देखिए कितना ज्यादा डस्ट कचरा निकल रहा है। तो यही कचरा क्या हो, देखिए ये कचरा, यही कचरा आस्ते आस्ते करके क्या होता है कि बाइक के इंजन में क्रैंक में आस्ते आस्ते करके जाएगा यहाँ से। देखिए जब इंजन ऑयल जो हम लोग चेंज करते हैं उस टाइम सिर्फ इंजन oil change कर देते हैं, लेकिन आठ दस हजार किलोमीटर एक बार इस क्लच कवर को आपको ओपन, ओपन करके इस क्रैंक वेट को इसको ओपन करना है, इस व्हील को आपको खोल करके प्रॉपर इसको अच्छा से क्लीन करना है, ताकि इसके अंदर देखिए इस तरह का जो कचरा रहेगा थोड़ा थोड़ा करके क्या होगा, यहाँ से अगर बाई बाई चांस अगर इस हॉल होकर के इंजन ऑयल मिक्स होकर के अगर चला गया क्रैंक के पास, तो फिर क्रैंक में एक छोटा छोटा रिलीज बेरिंग लगता है, वो खराब हो जाएगा। उसके बाद वहीं से थोड़ा बहुत इंजन ऑयल का छिड़काव पिस्टन के पास भी होता है, जिस रिंग का काम है सिर्फ पिस्टन इंजन ऑयल को समेट करके इंजन में लाना, ना कि ऊपर पहुंचाना। अगर ऊपर पहुंच जाएगा तो फिर बाइक व्हाइट स्मोक करने धुआं देना, लेकिन यही कचरा अगर चला जाएगा रिंग पिस्टन के पास तो पिस्टन घिस जाएगा, थोड़ा एक स्क्रैच आ जाएगा, फिर उसके प्रॉब्लम क्या होगी, आपका बाइक जो है कुछ ही दिन में व्हाइट स्मोक करने लगा, धुआं देने लगता। इन सब चीज पर हम लोग ध्यान नहीं देते, सिर्फ और सिर्फ बाइक का सर्विस करवा लेते हैं। अगर आपके बाइक का क्लच प्लेट खराब है तो क्लच प्लेट को चेंज कर दीजिए, लेकिन यहाँ पे बाइक का क्लच प्लेट अभी प्रॉपर सही है, इसलिए हम बाइक का क्लच प्लेट को चेंज नहीं करेंगे। व्हील को ओपन भी कर सकते हैं यहाँ से, अगर नहीं ओपन करना चाहते हैं यहाँ पर देखिए स्पाइकिंग को आपको साइड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे यही वो एक सेक्शन फिल्टर लगा है, यहाँ पर देखिए एक फिल्टर लगा है जिसको हम लोग नॉर्मली स्क्रू ड्राइवर से ओपन कर लेते हैं। ये स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको बाहर निकाल लेंगे यहाँ से। तो फ्रेंड्स देखिए जैसे ही इसको ओपन किए, अब यहाँ पर देखिए ये भी यहाँ पे भी थोड़ा बहुत कचरा जमा हुआ है यार। अभी तो फर्स्ट टाइम इस बाइक का क्लच कवर ओपन किया, लेकिन यहाँ पे आप देख ले कितना ज्यादा कचरा जमा है। तो जब भी आपका बाइक आठ से दस हजार किलोमीटर चल जाए, दस हजार से ऊपर चल गया है, तो आप मैकेनिक को बोलिए सर्विस टाइम की एक बार क्लच कवर को ओपन करके इस सेक्शन फिल्टर को क्लीन करने के लिए। उसके बाद इस रोटरी पंप जिसको क्रैंक वेट बोल सकते हैं, क्रैंक बैलेंसर बोल सकते हैं, या फिर क्रैंक व्हील बोल सकते हैं, इस कैप को ओपन करके इसका जो ऊपर से जो लगा था प्लेट उसको ओपन करके इन सभी पार्ट को अच्छा से पेट्रोल से क्लीन करना। चलिए हम फटाफट से सभी पार्ट को अच्छा से क्लीन कर लेते हैं। पार्ट को पेट्रोल से हम प्रॉपर अच्छा से वॉश कर लेते हैं। अगर सेक्शन फिल्टर ये खराब है, जाली खराब है, तो इसको आपको नया डाल देना है, फिल्टर को चेंज कर देना है।
उसके बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ब्रश की मदद से इन सभी पार्ट को अच्छा से क्लीन करेंगे। पार्ट को हम ब्रश की मदद से पेट्रोल से चलिए फटाफट से क्लीन कर लेते हैं। यही चीज सब सर्विस टाइम चेकिंग करना रहता है कि बाइक में कौन कहाँ कहाँ से साउंड आ रहा है। अगर इसको हम क्लीन नहीं करेंगे टाइम टाइम पे तो क्या होगा, जो इंजन चलेगा आपका साठ हजार सत्तर हजार किलोमीटर, वो इंजन आपका तीस से चालीस हजार जाते जाते इंजन बम बोल जाएगा, इंजन खराब हो जाएगा। फिर आप लोग कहेंगे तो मेरा इंजन तो तीस हजार किलोमीटर पे खराब होगा, तो ऐसा नहीं होता है। आप लोगों को लापरवाही के प्रॉब्लम से बाइक में इंजन में प्रॉब्लम आता है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ तक का काम जो था मेरा फाइनली कंप्लीट हो चुका है। अब ये जो है सेक्शन फिल्टर, अगर इसको हम लोग क्लीन नहीं करेंगे तो इंजन ओवरहीट होने लगा, इंजन का साउंड खराब हो जाएगा, झरझर फरफर काफी इंजन से साउंड आने लगा और आपको बाइक चलाने में भी काफी मजा नहीं आएगा। अगर सेक्शन फिल्टर के रिलेटिव किस तरह से बाइक के इंजन में प्रॉब्लम आता है उस टॉपिक में भी हमने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए अब हम इस सेक्शन फिल्टर को फटाफट से सेटिंग कर लेते हैं। इस तरह सेटिंग नहीं करना है, इस तरह सेटिंग करना है। जिस तरह से इसका लेंथ कम है वो मुंह देना आपको अंदर की तरफ यहाँ पे। तो फ्रेंड्स अगर आपके ही बाइक का अगर इंजन से बार बार साउंड आ रहा है, इंजन से बार बार झरझराहट फरफराहट का साउंड आ रहा है या बार इंजन ओवर हीट हो रहा है, उस, उस टाइम आपको यही काम करना है। एक बार आप इस सेक्शन फिल्टर को क्लीन करना और इस तरह से जिस तरह से हम बतलाए हैं इस वेट को क्लीन करना, उस तरह से आप इस क्रैंक वेट को क्लीन कर दीजिए। सौ परसेंट आपका इंजन ओवर हीट का प्रॉब्लम भी सोल्व हो जाएगा। उसके बाद इंजन का जल्दी साउंड खराब नहीं होगा। अगर प्रॉपर देखिए सेक्शन फिल्टर गंदा रहेगा, नीचे वाले जो फिल्टर आपको दिखा अगर वो गंदा रहेगा तो सबसे पहले तो इंजन ऑयल जो है भरपूर पंप को नहीं मिलेगा। अब जब इंजन ऑयल पंप को भरपूर नहीं मिला तो क्या होगा, क्रैंक में नहीं इंजन ऑयल प्रॉपर जाएगा, नहीं हेड तक प्रॉपर इंजन ऑयल पहुंच पाएगा, तो उस टाइम इंजन ओवर हीट होने लगेगा, क्योंकि पार्ट सूखा चलेगा, ड्राई चलेगा। जितना इंजन ऑयल प्रॉपर पहुंचना चाहिए, इंजन में छिड़काव होना चाहिए, उतना इंजन ऑयल छिड़काव नहीं होगा तो सौ परसेंट आपका इंजन ओवर हीट होगा। ये चीज आपको ध्यान रखना ही चाहिए।